Hello friends, welcome to my YouTube channel. मैं हूं divya sharma. अगर बहुत कम खाने पर भी पेट फुला रहता है या पेट में अफारा रहता है, आप बहुत लिमिट में खाते हैं फिर भी ये प्रॉब्लम गैस की रहती है, तो इस वीडियो को ज़रूर देखिए। ये वीडियो आपके लिए बहुत खास है। इस वीडियो में मैं आपको कुछ ऐसी चीज़ें बता रही हूँ कि किस कारण से पेट फुला रहता है और उसका ट्रीटमेंट कैसे किया जाए। और इसके साथ आपको एक एक्यूप्रेशर पॉइंट बताया जा रहा है जो कि गैस को दूर करता है, गैस की प्रॉब्लम को दूर करता है। तो सबसे पहले बता दूं कि पेट फुला रहने का या पेट में अफारा रहने का सबसे मेन रीजन होता है हमारी बॉडी में सोडियम की मात्रा ज्यादा होना और लिक्विड की मात्रा कम होना। जब हम नमक बहुत ज्यादा खाते हैं तो बॉडी में सोडियम बढ़ने लगता है, तो उसी कारण से जो नमक है वो पानी को सोख लेता है और पेट फुला रहता है। तो सबसे पहले आप नमक कम खाइए और आयोडीन नमक को अवॉइड करके सेंधा नमक का यूज कीजिए, वो भी बहुत लिमिट में। और सेकंड जो चीज़ है, आप रोजाना नारियल पानी या नींबू पानी ज़रूर पीजिए जिनके पेट में बहुत ज़्यादा अफारा रहता है, क्योंकि इसमें नेचुरल डायूरेटिक होते हैं जो कि पेट को साफ करते हैं और सोडियम का बैलेंस बनाकर रखते हैं। इसके अलावा आपको पोटेशियम वाली चीज़ें ज़रूर खानी है और सबसे ज़्यादा पोटेशियम जो होता है वो केला, पपीता, पालक, ऑरेंज और टमाटर में होता है। इन चीज़ों को रोज़ाना लेने से या फिर इनमें से कुछ चीज़ों को ही रोज़ाना लेने से बॉडी में सोडियम बैलेंस में रहता है। इसके अलावा आप रोज़ाना फाइबर फूड ज़रूर लीजिए, ओट्स, दलिया, इन रिच फाइबर फूड्स का यूज़ अपनी डाइट में कीजिए। ये न केवल गैस की प्रॉब्लम को दूर करता है यानी अफारे को दूर करता है, इसके साथ साथ कब्ज जैसी प्रॉब्लम भी नहीं होने देता। नेक्स्ट जो है वो है दही। दही में बैक्टीरिया होते हैं, लेकिन वो बैक्टीरिया खराब नहीं बल्कि गुड बैक्टीरिया होते हैं, यानी कि इसमें प्रोबायोटिक बैक्टीरिया होते हैं जो कि आंतों की सफाई करते हैं। इसके अलावा आंतों में जो एक्स्ट्रा गैस जमा हो रही है उसको दूर करते हैं। आप दही को सुबह नहीं खाइए, ना ही रात को खाइए, लेकिन दोपहर में एक कटोरी आप इसे ज़रूर खाइए ताकि एक्स्ट्रा गैस बॉडी से दूर हो सके। इसके अलावा कुछ लोग खाना खाने के बाद चाय या कॉफ़ी ज़रूर पीते हैं। उनका मानना है कि चाय और कॉफ़ी पीने से खाना अच्छे से डाइजेस्ट हो जाएगा या फिर बहुत जल्दी डाइजेस्ट हो जाएगा, लेकिन ये बात गलत है। जो प्रोसीजर से खाना डाइजेस्ट होना है उसी से होना है। चाय या कॉफ़ी पीने से बहुत जल्दी होने वाला नहीं है, बल्कि आप इसे पीने के बाद इसमें बहुत ज्यादा कैफीन होती है जो कि गैस और एसिडिटी को पैदा करके पेट को फुला देती है। आप खाना अच्छे से चबा कर खाइए। जब आप खाना अच्छे से चबा कर खाएंगे, खाना अच्छे से डाइजेस्ट भी हो जाएगा और ये गैस वाली प्रॉब्लम भी नहीं हो। कुछ लोग सोडा और कोल्ड ड्रिंक का यूज बहुत ज्यादा करते हैं, इसमें एसिडिक क्वालिटी होती है और बहुत ज्यादा कार्बन डाइऑक्साइड होती है जो कि गैस पैदा करती है और पेट को फुलाती है। तो इन चीजों को ध्यान में रखकर आप पेट फूलने की प्रॉब्लम को दूर कर सकते हैं। अब देखते हैं उस पॉइंट को कैसे प्रेस करना है जो कि गैस की प्रॉब्लम को दूर करता है।
तो इस पॉइंट को प्रेस करने के लिए हाथ में पॉइंट है, तो ये हमारा इंडेक्स फिंगर होती है और ये थंब होता है। तो यहाँ जो एरिया आपस में जो जुड़ता है, यहाँ हड्डी होती है, ये हड्डी हो गई, ये थंब की हड्डी हो गई, ये स्किन होती है, सॉफ्ट स्किन होती है। तो यहाँ पर ये जहाँ जुड़ रहा है इस जगह पर आपने गैस वाले पॉइंट को प्रेस करना है। जब आप इसे प्रेस करेंगे, अगर दर्द फील हो रहा है तो आप समझ जाइए कि आप सही पॉइंट को प्रेस कर रहे हैं। इस जगह पर ये पॉइंट होता है।
आपको दिखा दिया जाए, इस जगह पर ये पॉइंट होता है। तो इस जगह पर आपने पॉइंट को, गैस वाले पॉइंट को प्रेस करना है। दिन में आप तीन बार, चार बार, एक एक डेढ़ डेढ़ मिनट के लिए इसे प्रेस कर सकते हैं।
अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो लाइक ज़रूर करिएगा और अपने फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए stay healthy, always be happy. Thank you for watching my video. Okay, bye.